हेलो फ्रेंट्स मैं मोहन बर्मा अन्मोल अश्टेडी पॉइंट में आपका स्वागत है मैं यूट्यूब में जितनी भी प्रत्यूटता परिछाय होती है SSC, ODC, LDC, आइकर सहाय ग्रेट, पुलीश सव इंस्पेक्टर, बैंक पीओ, आस्पेशलिस्ट ओफिसर, LIC, PCS, रेलवे परिछा, NDA, CDS, CTAT जितने तरह की परत्यूगता परिछाय होती है उनके लिए एक मैं सीरीज कर्मवार देने जा रहा हूँ इस क्रम में मैं सबसे पहले आज मैं टेबल जो गनीत का सबसे बेश चीज होता है आधार चीज होता है टेबल मैं बताने जा रहा हूँ इसके बाद में सौटिक से जोड, सौटिक से घटाओ, मल्टिपिलिक्षन, डिभाइड, संख्या पधती, महतम स्वावर्तक, लगुतम स्वावर्त, दसमल्लव, सरली करन, वरमूल घन्मूल, आउसत इसी तरस से करमवार रूप से आयू समन्धी प्रस्ण, परति सत्ता, लाभानी, अनुपात समानुपात, समय तथा कार्ज, पाइप तथा टंकी के प्रस्ण, समय तथा दूरी के प्रस्ण, रेल समन्धी प्रस्ण, धारा तथा नाव समन्धी प्रस्ण, मिश्रन, इतनी भी टॉपिक एक परतिवगता परिछाओं में पूछा जाता है। उन सभी टॉपिक को लिले करके उनमें जिस तरह के प्रस्ण पूछे जाते हैं। उनका सभी का उधारन सहीत 100 टिक्स जिसको आपको बनाने में मात्र 2, 3, 5, 10 सेकेंड उससे ज़्यादा लगने वाला नहीं है वैसे मैं टिक्स को देने जा रहा हूँ। इसलिए दोस्तों जदी मेरे चैनल को अभी तक सब्क्राइब नहीं कियो हम तो आप सब्क्राइब कर ले। सब्क्राइब करने से सबसे पहले वीडियो आपके पास पहुछेगा। और जदी मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप जरूर लाइक करेंगे। तो चलते हैं, हम लोग आज का जो सब्जेक्ट है टेबल प्राया एक से आठ तक लोगों को टेबल आध रहता है नौ से उधर तक का टेबल में, बड़े संख्याओं को टेबल में दिकत होती है तो मैं सबसे पहले नौ का टेबल दिखता हूँ नौ का टेबल के लिए आपको क्या करना है जीरो से कांटिंग फिर जीरो से स्टार्ट करिए यहां से जीरो एक दो तीन चार पांच छो साथ आठ नौ अब यह जीरो को हटा दिजिए अब जैसे ही हम जीरो को हटाते हैं हम देखते हैं नौ का टेबल मेरा रेडी है नौ का टेबल बन गया केवल हमने क्या क्या कि कांटिंग नौ तक लिखे फिर यहां से फिर कांटिंग नौ तक लिखती है नौ का टेबल तो इस तरह से हम कोई भी दूसरे का हम देखते हैं कैसे होता है suppose that हमको उनेश का टेबल करना है इसके लिए यहाँ पर दिखिए इधर है एक इधर है नौ तो इधर जितना है और इधर जितना है उसका अलग-अलग टेबल आप लिखते हैं एक का टेबल के लिए एक का टेबल लिख दीजे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छो, साथ, आठ, नो, दस, नो का टेबल यहाँ पर लिखिए, अब करना क्या है, कि जहां तक एक डिजिट है, वो सिंगल सिंगल दोनों में डिजिट है, आणि दो डिजिट जिसे मिलाने से बनेगा, उसको उसी तरह से लिख दीजे, यहाँ पर हम देखते हैं, तीन डिजिट है, तो इसमें क्या करना है, कि पहला जो इकाई का संखिया है, इसको जियों का तियों उतार देना है, और बाकी जो है बच्चा हुआ इसको जोड़ देना है, तो दो रेक, तीन, यह दोनों को जोड़ देना है, इसमें इकाई का यहाँ साथ लिख दिजिए, यहाँ क्या क्या बच गिया, तिन दू, पाँच, यहाँ पर इसी तरह से आपका यह दोनों को जोड़ देना है, इसका इकाई को लिख देना है, तो जोड़ देना है, पर यह दोनों को जोड़ दिजिए, एक गारा, फिर इकाई को लिखिए और ये दोनों को जोड़ दिजिए साथ छो तैरा फिर इकाई को लिखिये और दोनों को जोडिये आठ साथ पंदरा इकाई एक नो आठ सत्रा जीरो इकाई और एक अरदस उन्नैस ए आपका उन्नैस का टेबल बिना हम आद रखे इजी वेब में बना सकते हैं ये तो नो उन्नैस छोटे हो गए जदी हमको बड़ा का टेबल लिखना है मान चलिए हमको लिखना है बावन का टेबल तो इसके लिए क्या करना है सीधा सा इधार दो है यहां दो का टेबल लिखेंगे और इधार पांच है तो इसके नीचे पांच का टेबल लिखेंगे दो का टेबल लिखते जाईए दो दुनी चार दो तिये छो दो चौके आठ दो पंजे दस दु छे के बारा दु सती चाउदा दु अठी सॉला दु नवा अठारा दु दाविस पांच का चलिए पांच दु नी दस पांच तिया पंदरा पांच चोके बीस पचें पचीस पांच चका तीस पांच सत्य पैटीस पची अठी चालीस पांच नवा पैटालीस और पांच दहां पच्छास अब इसको क्या करना है कि हम इकाई जो है सो लिखते जाते हैं और जो बचा हुआ रहता उसको जोड़ देते हैं ये दो डिजिट का पहले से है तो इसको दो डिजिट का इसको लिखती है इसमें इकाई चार है तो यहां द्याई में कुछ नहीं है तो इसको ये इकाई चार और ये दस को इधर कुछ है नहीं ती जोड़ाएगा नहीं तो दस यहां पर भी इसी तरह यहां कुछ नहीं है तो ये छे लिखेंगे और ये पंदरम कुछ नहीं जुटेगा नि पंदरा यहाँ पर भी इसी तरह से 8 हो गया और यह 20 जोड़ने का कुछ नहीं है यहाँ पर देखिए यहाँ यह इकाई को छोड़ने के बाद इतना बच रहा है यह 0 यहाँ लिखेंगे और 25 और 1 26 इसी तरह से यहाँ पर 2 है इकाई को छोड़ देते हैं और यह दोनों को जोड़ दिजिए दो और 30 और 1 31 यहाँ पर चलिए इसका इकाई को छोड़िए 4 यह दोनों को जोड़िए 35 और 1 36 इसी तरह से इसको 6 और यह दोनों को जोड़ दिजिए 41 फिर यह इकाई 8 हुआ और 45 और 1 46 इसमें जोड़िए 0 इधर इकाई 50 और 52 तो यह आपका 52 का टेबल हो गया आप इसी तरह से जिसका भी टेबल आप निकालना चाहेंगे सभी का निकल जाएगा हम जदी कभी कभी होता क्या है कि जदी पूछ दिया कि 23 चौक के कितना होता है तो इसमें करना क्या है कि इसको गुना करिए और फिर इसको गुना करिए तिन चौक के बारा और चार दुनी आठ अब क्या करना इकाई को छोड़ देना है इस नियम से इकाई दो है और इधर दोनों को जोड़ दीजिए आठ आरेक नौ तैस चौक को बानवे हो गया हमको पूरा टेबल भी लिखने ज़रूरत नहीं ने तो ज़्यादा लंबा प्रोसेस भी करने ज़रूरत है मल ये 56 पंजे पुछ रहा है तो कैसे निकालेंगे पहले इस दोनों को गुना करिए 35 और इसको इसको गुना करिए 25 25 क्या करते हैं इकाई को लिख देते हैं और अंदर को जोड देते हैं अंदर को जोड़िए 25 और 3 28 56 पंजे 280 तो दोस्तों इस तरह से हम एक से 100 तक का जो पहाड़ा है उसको हम इजी मेथड में हम लिख सकते हैं गुना कर सकते हैं आराम से हम आज रख सकते हैं जदी एक चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्क्राइब करना ना भूले एक वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें इससे मेरा मनोबल वढ़ता है धैन्यवाद